ओम साई राम, मेरे अंदर साईं और आपके अंदर साईं को भी प्रणाम। कई लोगों के मन में प्रश्न उठता है कि हम बाबा की भक्ति कैसे करें। तो मैं आपको बताती हूँ बाबा की भक्ति कैसे करनी चाहिए। देखो, मैं कोई ज्ञानी तो हूँ नहीं कि मैं बताऊँ, मुझे भक्ति के बारे में मालूम हो, पर मैं कैसे बाबा से जुड़ी और मेरे मन को कैसे बाबा की भक्ति से खुशी मिली वो मैं बताती हूँ। सबसे पहले मैं जब बाबा से जुड़ी तो मैंने बाबा के भजन सुने। मुझे बाबा के भजनों में बहुत आनंद आता। पूजा पाठ से ज़्यादा बाबा के भजनों में मुझे ऐसा महसूस होता कि बाबा मेरे आस पास है, मैं बाबा की शिरडी में हूँ। मैंने बाबा के सहचरित का भी प्रयाण किया और मैं बाबा की आरतियाँ करती थी। बाबे, बाबा की जो आरती है ना, बाबा के समय से ही चल रही हैं। बाबा की आरती आपको हिंदी में भी मिल जाएंगी अगर आपको मराठी में समझ नहीं आती तो। और बाबा की जो भक्ति है ना, वो हमें बहुत अच्छा इंसान बना देती है। अगर आप सच्चे मन से बाबा से जुड़ोगे तो बाबा को अपने बहुत करीब पाओगे। अगर एक बार साईं के साथ हम जुड़ जाएं तो हमारी आत्मा में ना साईं समा जाते हैं। हमारी मन पे, हमारी आत्मा पे साईं की सत्ता हो जाती है, कोई और आ ही नहीं सकता साईं के अलावा। आप मानोगे, जब मैं बाबा की भक्ति में जुड़ी तो हर वक्त साईं साईं मन में, अगर मैं सूर्य को भी जल चढ़ाती तो साईं का नाम आता, शिव जी पे भी जल चढ़ाती ना तो ओम साईं नमः निकलता। तो मैं बाबा की बहुत दीवानी हो गई। तो मैं एक बार सुंदरकांड का पाठ कर रही थी, पर मेरा जो मन था ना वो बाबा में ही लगा था। पाठ का कोई मतलब ही नहीं समझ आ रहा था कि क्या पढ़ रही हूँ। उस दिन मेरे मन में विचार आया, कहीं ये भगवान नाराज़ नहीं हो जाएंगे कि मैं साईं की इतनी दीवानी हो गई। पर उसी समय देखो एक मैसेज आया मेरे पास कि साईं समुद्र की तरह हैं, उसमें सभी देवता समाये हैं। अगर आप साईं को जो कुछ भी समर्पित करते हो तो सभी देवताओं को समर्पित हो जाता है। देखो बाबा ने मेरे प्रश्न का उत्तर दे दिया कि तू कोई शंका मत कर, तो अगर मुझे मानती है तो समझ ले कि हम सब देवी देवता सब एक ही हैं। अब देखो हम हमारे मंदिर में कितने सारे भगवान होते हैं, हम भोग कोई सबको अलग-अलग थोड़ी लगाते हैं, हम रखते हैं तो हम सोचते हैं कि सभी देवताओं को समर्पित हो गया। तो सभी अगर आप एक की पूजा करते हो, जिसको भी मानते हो, तो कोई शंका मत करो, एक को ही मानो, क्योंकि बहुत सारी नावों में सवार होकर हम मंजिल तक बिल्कुल भी नहीं पहुंच पाएंगे। अगर हमें साईं से इश्क हो गया ना तो हम दुनिया के सबसे बहुत अमीर आदमी हैं। अगर हम बाबा से कुछ मांगते हैं, कुछ भी मत मांगो, साईं से जब भी मांगो तो साईं को ही मांगो।
साईं जब आपका होगा तो सब कुछ तुम्हारा ही होगा। आप मानो हर सांस सुंदर हो जाती है जब साईं दिल के अंदर होते हैं, कोई बुरे विकार आते ही नहीं। जब मैं बाबा से जुड़ी तो मेरे मन के अंदर जब विकार आते तो मैं कहती कि मेरे मन में अगर ये विकार आएंगे तो बाबा तो मुझे छोड़ के चले जाएंगे, क्योंकि बाबा ने तो साफ कहा है कि मैं विकारों के साथ तो रह ही नहीं सकता। तो मुझे आनंद किस चीज़ में है? मुझे आनंद तो बाबा की भक्ति में है, विकार तो मुझे तंग करते हैं, तो मुझे इनको भगाना होगा। अगर मुझे आनंद पाना है तो मुझे साईं को अपने साथ रखना होगा। और जब भी आते मैं उनको ज़बरदस्ती भगा देती। और आप सच मानो, विकारों को निकालना मुश्किल नहीं है। कोई भी अगर विचार तंग करता है तो उसको कहो कि तेरी ज़रूरत नहीं है मुझे। आप चार पांच बार कहोगे तो वो अपने आप ही चला जाएगा। साईं में अपने मन को लगाए रखना खुश रहने का एकमात्र तरीका है, सच में एकमात्र तरीका है। जब बाबा एक बार अपने भक्त की ज़िंदगी में आ जाते हैं ना, तो उसे कभी नहीं छोड़ते, हाँ, उसका हाथ थाम कर रखते हैं। चाहे बाबा आपकी परीक्षा लेंगे, बाबा कहते हैं कि जब तुम मेरी भक्ति में आओगे तो आजमाए जाओगे, कई बार इतनी मुश्किलें रख दूंगा तेरे सामने, पर याद रखना तेरा गुरु हूँ, कस के पकड़े बैठा हूँ, आपको गिरने नहीं दूंगा। सच में बाबा गिरने नहीं देते। जब आप बाबा के साथ जुड़े हैं, अगर जब आप कोई गलती करने लगते हैं ना, तो बाबा आपको रोकते हैं। देखो जैसे माँ अगर छोटा बच्चा चलने लगता है तो उसकी उंगली पकड़ती है ना कि कहीं गिर ना जाए, तो ऐसे हम भी बाबा के, भगवान के आगे हम छोटे बच्चे हैं बाबा के आगे, तो बाबा हमेशा हमारी उंगली पकड़ कर रखते हैं। और जब हम कोई गलतियां करने लगते हैं तो हमें रोकते हैं। हम दुख कब पाते हैं? जब हम बाबा की बात नहीं सुनते और बाबा से उंगली छुड़वा कर हम भाग जाते हैं और अपने आप को चोटिल कर लेते हैं। और चोट लगने के बाद अफसोस होता है कि अगर हमने बाबा की बात सुन ली होती। हम लोगों ने पता क्या है, अपने चारों तरफ ऐसा शोर शराबा कर रखा है कि हम अपने भीतर की आवाज़ को अनसुना कर देते हैं, या वो हमें हमारे तक पहुंच ही नहीं पाती। बाबा हमें रोकना चाहते हैं, हमें गिरने से बचा भी लेते, लेकिन हमें उनकी परवाह कहाँ। हम तो जो ना बाहरी चकाचौंध में इतने डूब गए हैं। अगर हमें अपनी ज़िंदगी में शांति और सुकून चाहिए तो हमें अपने मन की आवाज़ सुननी होगी। जो बाहर का शोर और चकाचौंध है ना, उसको ख़त्म करना होगा, तभी हम भगवान की आवाज़ हमें सुनाई देगी। भगवान अपने बच्चों से सच में बहुत प्यार करते हैं और चाहते हैं कि उनकी ज़िंदगी में दुख ना आए। वो हमेशा हमें रोकते रहते हैं, गलतियाँ करने से रोकते रहते हैं। जब हम अपने अंतरात्मा की आवाज़ सुनने लग जाएंगे ना, तो हम गलती करने से रुक जाएंगे। आप जो कुछ भी करने लगते हो ना, कोई काम भी या कोई विचार, तो ये सोचो कि अगर हम ये कर रहे हैं ये बाबा को अच्छा लगेगा। अगर आपको लगता है कि आप गलती पर हो, बाबा को अच्छा नहीं लगेगा, तो आप उस काम को करो ही ना। बस आज इतना ही। दिल में तो बहुत सारी बातें हैं करने के लिए, पर मुझे लगता है कि वीडियो बहुत लंबा हो गया। बस अगर आपको मेरे संदेश पसंद आते हैं तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें, ताकि जो भी मेरे संदेश हैं वो सब लोगों तक पहुंच पाए। ओम साई राम।